Hello guys, welcome to my channel Hope of Life. आज मैं आप लोगों के लिए एक हल्का फुल्का SNACKS लेके आई हूँ जो कि LEFTOVER RICE का है। जो हम चावल बनाते हैं और बच जाते हैं, उनका हम कैसे हल्का फुल्का स्नैक बना सकते हैं। इसके लिए क्या है, मेरे जो बचे हुए चावल थे, दो मैंने ALOO लिए, ठीक है, प्याज काटा, उसमें मैंने एक मिर्च काट ली है, ठीक है। मसाले मैं ज़्यादा नहीं ले रही हूँ, जिसमें है नमक, मिर्च, धनिया पाउडर और ZEERA पाउडर। मैं ज़्यादा मसाले नहीं ले रही हूँ, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि पहले ALOO मैश कर लेंगे और अब इसमें सारा जितना हमारे पास मिक्सचर है हम सारा डालेंगे इकट्ठे। जैसे मैंने अभी चावल डाल दिए, मैं इसे थोड़ा सा मैश करूँगी। अब इसके बाद आप अनियंस और मिर्च डालोगे, प्याज और मिर्च, हरी मिर्च अच्छे से। अब इसके बाद मैं सारे जो मेरे पास मसाले हैं वो इकट्ठे डाल दूंगी। इसमें नमक, मिर्च, धनिया पाउडर और ZEERA पाउडर। अब देखिए ये मिक्स करने के बाद ऐसा बन दो टाइप का बन गया। अब हम क्या करेंगे, इसकी छोटे छोटे कटलेट्स बनाएंगे टिक्की टाइप के, ठीक है। मैंने हाथ में थोड़ा सा मिक्सचर ले लिया है, इसे मैं हल्के हाथों से एक शेप देती जाऊंगी। देखिए मैंने हल्के हाथों से टिक्की शेप दे दिया, राउंड शेप इस कटलेट को हल्के हाथों से, आराम से कीजिए कि टूटे ना। ये देखिए मैंने बिल्कुल एक राउंड शेप दे दिया है। अब और बना लेंगे हम कटलेट। देखिए ये मेरे सारे कटलेट बनके तैयार हो गए हैं। चलो अब हम इसे क्या करेंगे, SHELLO FRY. एक पैन लेंगे, उस पर आप हल्का सा एक चम्मच तेल डालोगे। तेल मैं ज़्यादातर ऑलिव ऑयल ही यूज़ करती हूँ। अब पूरे तेल को आप स्प्रेड कर लोगे अच्छे से किसी भी टिश्यू पेपर के साथ, अच्छे से पैन के ऊपर, नॉन स्टिक पैन के ऊपर। अब हम एक एक करके क्या डालेंगे, जो हमारी टिक्की है एक एक करके जो हमने टिक्की या कटलेट बनाया है एक एक करके इस पे डाल देंगे और इसे SHELLO FRY कर लेंगे। अब जब दो तीन मिनट आपको लगे सिके तो इस पे हर एक टिक्की के ऊपर दो या तीन ड्रॉप्स तेल डाल के सभी टिक्कियाँ कर लेनी है। अब इसे आप पलट दोगे, जैसे जैसे सिकती जाएंगी उसे आप टर्न कर लोगे, पलट दोगे। देखिए मेरी जो कटलेट है या टिक्कियाँ हैं अच्छे से सिक गई हैं। ये देखिए हमारे कटलेट या टिक्की बन के तैयार हो गया। हम इसे GREEN CHUTNEY के साथ खा सकते हैं। गाइस, ये जो मैंने आपके लिए कटलेट बनाए हैं ये देखिए SHELLO FRY किए हैं, इसमें बिल्कुल भी तली हुई कोई चीज़ नहीं लगी। तो आप भी इसे ट्राई कीजिए। गाइस, ये आपके लिए एक हेल्दी SNACKS हैं। आप इसमें अपनी मर्जी से और भी वेजिटेबल्स डाल सकते हो। मेरे पास जो अवेलेबल थी मैंने उसी टाइम जल्दी से वो चीज़ें डाल दी। आप इसमें पनीर डाल सकते हो, आप इसमें कैप्सिकम डाल सकते हो, गोभी डाल सकते हो, बहुत जो आपके पास वेजिटेबल्स होंगी वो आप डाल सकते हो। ठीक है गाइस, अगर आपको ये वीडियो मेरी अच्छी लगी तो kindly like, share and subscribe my channel.